Hello friends, welcome back to style with us. आज मैं आपको बताऊंगी boatneck का बहुत ही ब्यूटीफुल सा और simple डिजाइन। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाके सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इस तरह की लेटेस्ट वीडियो मिल सके। आप इस तरह के डिजाइन को किसी भी नेक में आसानी से बना सकते हो। तो इसके लिए मैंने boatneck ड्रॉ किया है। अगर अभी तक आपने हमारे boatneck की cutting और stitching वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर जो आई बटन दिया है उसमें जाके क्लिक कर लें। तो इस तरह से हाफ इंच कपड़ा लेते हुए मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है और इस तरह से इसको फोल्ड कर लिया है। जहां तक हमारी बुकरम आ रही है वहां पर हमने इसके ऊपर कच्ची सिलाई लगा ली है इस तरह से। अब हम नेक के लिए डिजाइन तैयार करेंगे। तो डिजाइन के लिए मैंने इस तरह का स्क्वायर पीस लिया है ढाई इंच का। अब हम इसे इस तरह फोल्ड करेंगे। और इस तरह से डिजाइन तैयार कर लेंगे। इस तरह से। तो इस तरह से हम सभी पीस को तैयार करके इसके ऊपर अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो इस तरह से सभी डिजाइन को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हमने अच्छे से आयरन कर लिया है। इस तरह से। अब हम इन डिजाइन को नेक की इस साइड रखेंगे जहां पर हमने कच्ची सिलाई लगाई थी। इस तरह से हाफ इंच बाहर की साइड निकालते हुए इस तरह से और इनमें सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए अब इसमें सिलाई लगा लेते हैं।
तो इस तरह से हमने डिज़ाइन को कपड़े में स्टिच कर लिया है। अब हम इस डिज़ाइन का एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लेंगे और इस डिज़ाइन को कुर्ती की सीधी साइड रखेंगे। तो ये मेरी कुर्ती की सीधी साइड है, इसका हमने सेंटर पॉइंट निकाल लिया है और सेम हमने इसी तरह से नेक का भी सेंटर पॉइंट निकाल लिया है। दोनों को इस तरह सेंटर में रखते हुए बुकरम के बगल में सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए अब इसमें सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से हमने नेक के ऊपर पिन लगाकर इसको सिक्योर कर लिया है। आप चाहो तो पहले बीच में कच्ची सिलाई भी इसमें लगा सकते हो। अब हम इस तरह से बुकरम के बगल बगल में सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरह से हमने नेक को कुर्ती के साथ स्टिच कर लिया है। अब हम अंदर की साइड से हाफ़ इंच लेते हुए इसकी cutting कर लेंगे। इस तरह से अब हम सिलाई से दूर इसमें कट लगा देंगे ताकि ये आसानी से फोल्ड हो जाए। इस तरह से अब हम इस नेक को सीधा कर लेंगे। इस तरह से और इसको दबाते हुए इसमें अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो चलिए अब इसके ऊपर आयरन कर लेते हैं। तो इस तरह से नेक को आयरन करके हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब हम इस नेक के ऊपर टॉप स्टिच कर लेंगे। आप चाहो तो इस तरह के इसमें मोती भी लगा सकते हो। इस तरह से। तो इसी तरह से हम सभी डिज़ाइन के ऊपर मोती लगाकर इसको कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।